हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? जैसे आपको पता है, इस जैकेट के वन बाय वन में सारे पार्ट आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। पिछले पार्ट में मैंने ये v shape के neck की हमने घटाई कैसे करनी है और ये मोढे की कटिंग कैसे करनी है, ये सारा कुछ शेयर किया था। आज की वीडियो में हमने तीरे के फंदे यहाँ से ज्वाइन कैसे करने हैं, ये पट्टी को साथ के साथ बिना सिले हुए हम गले के साथ अटैच करेंगे और ये मोढे में कितने फंदे हम उठाए, ये सारा कुछ आज की वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो चैनल को अभी अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपने जैकेट के दोनों पार्ट इस तरह से रख लेने हैं, ये वाली साइड भी उल्टी, ये वाली साइड उल्टी, सीधी साइड दोनों पल्लों के अंदर और बटन पट्टी भी हमारी देखिए अंदर होगी। यहाँ पर मोढों से मोढे जोड़ते हुए हमने, क्योंकि सबसे पहले हमने यहाँ पर तीरे के फंदे जोड़ने हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसकी मैं ये वाली साइड ले लेती हूँ, इस साइड को उठा देंगे क्योंकि पहले ये वाली साइड इसके साथ अटैच करेंगे, फिर उसके बाद हम दूसरी साइड अटैच करेंगे। तो पहले हमने ऐसे इसे पकड़ लेना है। यहाँ पर देखिए ये मोढे से हमारे यहाँ पर इस तरह से, इससे ये वाला ऐसे दोनों एक बराबर है और ये बटन पट्टी के फंदे हमारे इधर है, ये ऊपर है, इसकी सीधी साइड भी अंदर है, इसकी सीधी साइड भी अंदर है। ये दोनों सारी चीज़ें आपका देखना ज़रूरी है क्योंकि अगर आप बिगिनर हैं तो कहीं आप उल्टे ना जोड़ लें, फिर बाद में उधेड़ना पड़ेगा आपको। अब हमने दो का एक दो का एक करते हुए ये सारे फंदों को जोड़ लेना है, ठीक है। तो एक फंदा इस सिलाई में से लेंगे, एक फंदा इस सिलाई में से लेंगे, ठीक है। इन दोनों को इस तरह से दो का एक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। फिर दोनों फंदों को निकाल देंगे। अब फिर से ये वाला एक फंदा इस सिलाई में से लिया, एक फंदा इस सिलाई में से लिया, इन दोनों को दो का एक करेंगे। अब ये पीछे वाले फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे, ठीक है। अब इस वाले धागे को हमने ऐसे कट कर देना है और इसके साथ नोट बांध लेंगे पहले। अब ऐसे ही एक फंदा इस सिलाई में से लेना है, एक फंदा इस सिलाई में से लेना है, ठीक है। दोनों को दो का एक कर देंगे। इन दोनों फंदों को ऐसे निकाल देंगे, पीछे वाले फंदे को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे इस तरह से। फिर से हमने एक फंदा इस सिलाई में से, एक ही फंदा इस सिलाई में से लेना है, दोनों को दो का एक कर देना है।
इस तरह से। अब पीछे वाले फंदे को उठाएँगे, ऊपर से गिरा देंगे। इसके ऊपर से ऐसे उठाते हुए गिरा देना है हमने। ऐसे ही करते हुए हमने देखिए दोनों को पहले सीधा बना लिया, निकाल दिया। अब इस फंदे को उठाएँगे, ऊपर से गिरा देंगे। बिल्कुल आसान तरीका है फंदों को बंद करने का और बहुत सफाई से और बहुत अच्छे से ये सारे फंदे हमारे बंद हो जाते हैं इस तरीके से। इस तरह से एक फंदा इस सिलाई में से, एक ही सिलाई में से लेंगे, दोनों को सीधा बना देंगे, छोड़ देंगे। अब पीछे वाले फंदे को उठाएँगे, ऊपर से गिरा देंगे इस तरह से। इस तरह से करते हुए सारे फंदों को बंद कर लेना है। यहाँ पर ये चैन वाला फंदा है ना हमारा, ये बटन पट्टी के दस फंदे हैं। इन फंदों को छोड़कर ये चौबीस फंदे हमने ऐसे ही बंद कर लेने हैं। एक बार फिर से देख लीजिए इसे। एक फंदा ये लिया इस सिलाई में से, एक फंदा इस सिलाई में से, इन दोनों को ऐसे सीधा बना दिया हमने, ठीक है। सीधा बनाने के बाद छोड़ देंगे। अब ये वाला फंदा उठाया, ऊपर से गिरा दिया। अब फिर से एक फंदा इस सिलाई में से, एक फंदा इस सिलाई में से लिया, दोनों को सीधा बना दिया। अब ऐसे छोड़ेंगे, ये पीछे वाला फंदा उठाकर ऊपर से गिरा देंगे। इससे ही मैं सारे फंदे ये बंद कर लेती हूँ। अब ये सारे फंदे देखिए हमने ऐसे बंद कर दिए हैं, सारे फंदे मैंने बंद कर दिए ना, ये ऐसे थे देखिए, ये ऐसे, ये सारे फंदे हमारे बंद हो गए हैं। सिर्फ ये बटन पट्टी वाले फंदे हमारे पास दस फंदे रह गए हैं, दो चार छः आठ और ये दस, ठीक है। अब हमने क्या करना है, उल्टी तरफ से पहले इन दस फंदों को, बटन पट्टी वाले फंदों को ऐसे उल्टा बना लेंगे सिंपल, जैसे हम बटन पट्टी के फंदों को बनाते आ रहे थे सेम वैसे ही इसी तरह से। इस तरह से बटन पट्टी वाले फंदे बनाए। अब सीधी तरफ से भी हमने अपने बटन पट्टी के ये नौ फंदे बिल्कुल ऐसे ही बना लेने हैं। इस तरह से इसे उतारा, इसे उतारा, धागा अपनी तरफ किया, ये उल्टे फंदे बनाएंगे। इस तरह से। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये हमारा चैन वाला फंदा है ना, इस फंदे को उतारा, ऐसे सीधा किया, एक फंदा ये वाला, एक फंदा ये वाला, ठीक है। इन दोनों को दो का एक कर देंगे ऐसे, दो का एक किया। अब यहीं से वर्क को टर्न करेंगे, यहीं से, और ये फर्स्ट फंदे को उतारेंगे और बाकी के सारे फंदे सेम टू सेम इसी तरह से उल्टे बना लेंगे।
इस तरह से। अब सीधी तरफ़ से फिर से बटन पट्टी वाले ये दस फंदे बनाएँगे। नौ फंदे बना लेंगे। दसवें फंदे पर फिर से हमने दो का एक करना है। हर सीधी सिलाई में बटन पट्टी वाले फंदों को ऐसे ही देखिए, ये नौ फंदे हो गए हमारे। ये चैन वाला हमारा ये एक फंदा है, इसे उतार कर इस तरह से सीधा करना है हमने। और सीधा करने के बाद एक फंदा ये वाला एक इस सिलाई में से लेंगे। इन दोनों को धागा दूसरी तरफ़ कर देना है। इन दोनों को दो का एक करना है इस तरह से। फिर यहीं से वर्क को टर्न कर लेना है। इस फ़र्स्ट फंदे को उतारना है और बाकी के ये सारे फंदे उल्टे बना लेने हैं। दस के दस फंदे ये सेम ऐसे ही बनेंगे। एक फंदा उतार लिया, नौ फंदों को उल्टा बना लिया। अब सीधी तरफ़ से फिर से हमने अपने ये बटन पट्टी के फंदे बनाए, एक फंदा ऐसे उतारा, ऐसे ही लिया, धागा अपनी तरफ़ करते हुए ये उल्टे फंदों तक बनाएँगे। जो चैन वाला फंदा है ना हमारा, वहाँ पर जाकर फिर से हमने दो का एक करना है। धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे, ये चैन वाला फंदा है ना, ये वाला, इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे। फिर एक फंदा ये वाला, एक ये वाला लेंगे, इन दोनों को ऐसे सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, देखिए दो का एक, दो का एक करते हुए हम क्या कर रहे हैं, ये गले की पट्टी बना रहे हैं यहाँ पर इस तरह से। दो का एक, दो का एक करते हुए देखिए ये गले की हमारी पट्टी इसके साथ अटैच होने लगी है पीछे वाले पल्ले के साथ यहाँ पर, इसी तरह से। ठीक है, तो इसी तरह से करते हुए हमने ये दो का एक, दो का एक सीधी तरफ़ से करते हुए जब तक सिलाई में यहाँ पर ट्वेंटी फोर फंदे रहने तक, ट्वेंटी फोर फंदे रहने तक ऐसे ही यहाँ पर ऐसे ही करते जाएँगे। अब उल्टी तरफ़ से फिर से हमने फ़र्स्ट फंदे को उतारा, इसे उतारा, ये वाले नौ फंदे हम उल्टे बना लेंगे। अब सीधी तरफ़ से हमने इस फंदे को उतार दिया, ऐसे, इसे ऐसे उतारा, धागा अपनी तरफ़ किया, ये नौ फंदे हमारे ऐसे ही सेम टू सेम बटन पट्टी के बन जाएँगे। उल्टे फंदे तक आपने बना लेना है, फिर धागा दूसरी तरफ़ कर लेना है। इस चैन वाले फंदे को हम ऐसे सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद एक फंदा ये, एक ये सिलाई में से, इस सिलाई में से एक एक फंदा लेते जाएँगे और यहाँ पर दो का एक करते जाएँगे।
ऐसे ही बनाते हुए देखिए, बिल्कुल सेम टू सेम इसी तरह से हमने इसे जोड़ते जाना है यहाँ पर। बिल्कुल फिनिशिंग से और सफ़ाई से ये सारे फंदे हमारे ऐसे ही इसके साथ अटैच होते जाएँगे, ठीक है? जैसे मैंने आपको बताया है, वैसे ही बिल्कुल करते जाइए। यहाँ पर जैसे तीरे के हमने ट्वेंटी फोर फंदे जोड़े थे, यहाँ पर सिलाई में ट्वेंटी फोर फंदे रहने तक मैं ये ऐसे ही एक एक करते हुए जोड़ती जाऊँगी। उल्टी तरफ़ से अपने हर बार इस फंदे को उतार लेना है, ठीक है? इसे उतारने के बाद ये नौ के नौ फंदे आपने उल्टे बना लेने हैं। एक बार और ध्यान से देख लीजिए, इन फंदों को उल्टा बनाएँगे ऐसे। अब धागा दूसरी तरफ़ वर्क को टर्न कर लेंगे, ये बटन पट्टी के फंदे को बना लेंगे। चैन तक हमने बना लेना है, नौ फंदों को बनाना है, ठीक है? ऐसे इन फंदों को बनाया, धागा दूसरी तरफ़ देखिए, चैन वाला फंदा है ना, इसे उतार कर ऐसे सीधा किया। अब ये एक फंदा ये वाला हो गया, एक वाला फंदा इधर से, इन दोनों को ऐसे दो का एक कर देंगे इस तरह से। अब यहीं से वर्क को टर्न करेंगे, इस फंदे को उतारेंगे और ये नौ फंदे उल्टे। ऐसे ही करते हुए ये मैं बनाती जाऊँगी, ये मैं बना लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। इस तरह से देखिए पट्टी के फंदों को जैसे मैंने आपको बताया था, मैं यहाँ तक जोड़ती गई। जब तक सिलाई में हमारे पास यहाँ पर ट्वेंटी फोर फंदे रह गए, बटन पट्टी के फंदे तो अलग ही हैं, बटन पट्टी के फंदों के समय समेत ये हमारे पास थर्टी फोर फंदे हैं, ठीक है। वैसे ये हमने यहाँ से फोर्टी ट्वेंटी फोर फंदे रखे हैं, ठीक है। जैसे हम बनाते हैं ना, दोनों तरफ़ तीरे के फंदे जोड़ने के बाद हम बटन पट्टी ऐसे बनाते हैं, फिर इसकी सिलाई करते हैं। यहाँ पर देखिए हमारी सिलाई बिल्कुल नहीं आएगी, एकदम स्मूथ घटाई, कितनी सुंदर, बहुत सुंदर, बिल्कुल परफेक्ट ऐसे घटाई हमारी ये बनकर आती है अगर आप इस तरह से बनाते हो। और ये सीधी तरफ़ से भी देखिए, सीधी तरफ़ से भी बहुत सुंदर, बिल्कुल एकदम रेडीमेड की तरह ये बनकर आएगा आपका। इस तरह से ही आप गले की घटाई बनाइए, बहुत सही बनती है, ठीक है। अब हमारा थोड़ा सा काम रह गया है, इसका क्या रह गया है, दूसरे पल्ले को इसके साथ अटैच करना। इस पल्ले को अब हमने इसके साथ अटैच करना है। फिर से वैसे ही आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी उल्टी साइड और देखिए दोनों तरफ़ से सीधी सीधी साइड इसकी ऐसे आएगी, ऐसे आएगी। ये वाला हमारा यहाँ से यहाँ जुड़ना चाहिए, ये वाला, ठीक है, शोल्डर, और यहाँ पर बटन पट्टी अंदर आनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए मेरा सिलाई का फेस इधर है, लेकिन मुझे इधर वाली साइड चाहिए, इसका सिलाई का फेस इधर है। तो इन फंदों को मैं क्या करूँगी, दूसरी सिलाई पर ऐसे उतार लूँगी, ऐसे। अगर आपका भी ऐसे ही है सेम तो आप भी ऐसे ही कीजिए, इन फंदों को ऐसे सिलाई पर उतार लीजिए। अब इन सभी फंदों को हमने दो का एक दो का एक करते हुए बंद कर देना है। पहले ये बटन पट्टी वाले फंदों से हमारा ये स्टार्ट होगा। तो यहाँ से बटन पट्टी का देखिए फर्स्ट फंदा ले लेंगे, यहाँ से एक फंदा, एक फंदा ये वाला, इन दोनों को दो का एक करेंगे। सेम उसी मेथड से हमने ये भी फंदों को दो का एक दो का एक करते हुए बंद करना है। और फिर से एक फंदा यहाँ से, एक फंदा यहाँ से लेंगे, दो का एक कर देंगे। अब पीछे वाले फंदे को उठाएँगे, ऊपर से गिरा देंगे। फिर से एक फंदा इस सिलाई में से, एक इस सिलाई में से लेंगे, दो का एक करेंगे, दोनों को निकाला, पीछे वाले को उठाया, ऊपर से गिरा दिया। फिर से एक फंदा उस सिलाई में से, एक इस सिलाई में से लिया, दो का एक किया, अब पीछे वाले फंदे को उठाएँगे, ऊपर से गिरा देंगे। सेम टू सेम इसी तरह से करते हुए ये सारे फंदे हमने लास्ट तक बंद कर देने हैं, ऐसे ही सेम टू सेम। इन सभी फंदों को आप भी बंद कर दीजिए, मैं भी कर देती हूँ। देखिए इस तरह से ये हमारा नेक तैयार है बनकर। यहाँ से हमने फंदों को इसके साथ ऐसे सभी फंदों को मैंने जोड़ दिया है, धागा यहाँ से कट कर दिया है और नोट बाँध दी है अच्छी तरह से ऐसे। अब हमने क्या करना है, यहाँ से मोढे के फंदे उठाने हैं। मोढे के फंदे हम कितने उठाएँगे, यहाँ से लेकर ये तीरे वाली सिलाई तक साठ फंदे, तीस जोटे साठ फंदे, साठ फंदे इधर से, साठ इधर से, ये टोटल में हमारे एक सौ बीस फंदे हो जाएँगे। तो यहाँ से हमने फंदे उठाना शुरू करना है, ठीक है। यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे सीधी सर तरफ से, ठीक है। सीधी तरफ हमारी यहाँ इधर होनी चाहिए, उल्टी तरफ इधर। तो यहाँ से हमने ऐसे सिलाई डालनी है और थ्रेड ले लेना है। आज मेरा गला थोड़ा सा खराब है, लेकिन प्रोजेक्ट पूरे करने होते हैं तो वीडियो तो बनानी ही पड़ती है ना।
तो बड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा ऐसे, ठीक है। फंदा निकल आया। अब ऐसे ही थोड़ी थोड़ी दूरी पर ऐसे ही डालते जाएंगे, एक एक करते हुए ऐसे फंदा बनाते जाएंगे। देखिए ऐसे फिर से डाला, फिर से ऐसे सिलाई पर धागा घुमाएंगे, इसे ऐसे निकाल लेंगे। बहुत आसान होते हैं फंदे उठाने, कोई मुश्किल नहीं है। बस ऐसे डालिए, ऐसे सिलाई पर धागा घुमाइए, ऐसे निकल आएगा। ऐसे डालिए, सिलाई पर धागा घुमा रही, निकल आएगा। ऐसे इस तरह से हमने फंदे उठाते जाना है। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पहले साठ फंदे हमने उठाने हैं, ठीक है, इस सिलाई तक यहाँ से, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक साठ फंदे, ये टोटल में हमारे 120 फंदे उठेंगे। तो ये उठाकर फिर आगे दिखाती हूँ आपको, एक बार फिर से देख लीजिए। फंदे उठाना बिल्कुल आसान है। देखिए इस तरह से सिलाई डाली इसके अंदर, ठीक है, इस पर ऐसे धागा घुमाया, ठीक है, धागा घुमाने के बाद इसे इस तरह से निकाल लिया, फिर से डाला, फिर से सिलाई पर इस तरह से धागा घुमाया, इसे फिर से ऐसे निकाल लिया। बहुत आसान है, बड़ी आसानी से आप उठा लोगे फंदे। अब यहाँ से देखिए टोटल में मेरे 120 फंदे हो गए, 60 फंदे इधर से, 60 फंदे इधर से, जैसे मैंने आपको बताया है हमने उठा लिए हैं। अब हमने क्या करना है, दोनों तरफ से ऐसे उल्टी उल्टी सिलाइयां बनाते हुए बॉर्डर बना लेना है। सीधी तरफ से भी सेम ऐसे ही उल्टी सिलाई ही बनानी है। दोनों तरफ से उल्टी उल्टी सिलाइयां इस तरह से बनाते जाएंगे और इस तरह से हमने अपना बॉर्डर ये बना लेना है। और ये आठ या दस सिलाइयाँ मैं इसकी बनाऊंगी, मैं आपको बता दूंगी जितनी सिलाइयाँ मैं बनाऊंगी इसकी। तो आप भी इसी तरह से जैसे हम बना रहे हैं ना उल्टा उल्टा, ऐसे ही इधर से फिर दूसरी साइड से भी सीधी तरफ से भी बिल्कुल ऐसे ही इसी तरह से रो बनानी है। तो उल्टी उल्टी सिलाइयों का बॉर्डर हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये बनाती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आपको कि इस बॉर्डर को हमने बंद कैसे करना होता है और कितनी सिलाइयाँ टोटल मैं इसकी बनाऊंगी। इसी तरह से बनाते हुए देखिए मैंने इसकी नौ सिलाइयाँ बना ली है। ये उल्टी तरफ से एक, दो, तीन, चार धारियाँ और सीधी तरफ से भी हमारी ये चार धारियाँ आ गई हैं, एक, दो, तीन, चार। तो ये आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई है हमारी उल्टी तरफ से। अब यहाँ पर दो का एक, दो का एक करते हुए मैं बॉर्डर को बंद कर दूंगी। एक फंदा ये वाला, एक ये वाला ऐसे लूंगी और दो का एक कर दूंगी। अब फिर से इस फंदे को वापस लेंगे, इसे दो का एक। और इसमें ना तो फंदों को आपने ढीला रखना है ना बहुत ज़्यादा टाइट रखना है। नॉर्मल हाथ से आपने इन सारे फंदों को ऐसे ही बंद करते जाना है, इसी तरह से दो का एक, दो का एक करते हुए।
तो इसी तरह से मैं सारे फंदों को बंद कर दूँगी। आप भी ऐसे ही ये सारे फंदे इस तरह से देखिए बंद होते जाएँगे हमारे। जैकेट हमारी पूरी बनकर रेडी हो गई है। दोनों तरफ़ से देखिए मैंने मुढ़े बना लिए हैं बिल्कुल फिनिशिंग से और कितने सुंदर ये हमारे बने हैं और गला भी बिल्कुल परफेक्ट देखिए बनकर आया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। आपने वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day. जो भी ये जैकेट बनाएगा तो मेरे साथ फ़ोटो भी ज़रूर शेयर करनी है इसकी आपके।